जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट को मैं बताना चाहता हूँ, जिनके पास मैं जो बता रहा हूँ, आपके पास अगर वो शैक्षणिक योग्यता है तो आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। इस संबंध में जो है आवेदन आपका स्टार्ट होने वाला है। कभी भी इसके लिए जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है जारी हो सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि छत्तीसगढ़ में navodaya vidyalaya में लगभग 225 शिक्षकों के पद जो है खाली है और 225 शिक्षकों के पद पर जो है भर्ती होने वाला है। जब पूरा navodaya vidyalaya सभी स्टेट का, जब पूरा इंडिया का सभी स्टेट पर जो है ये वैकेंसीज आएगा तो अपने छत्तीसगढ़ में भी 225 पदों पर जो है शिक्षाकर्मी के पद जो है खाली हैं, उस पर जो है भर्ती होगा। हम बात करें इसके शैक्षणिक योग्यता के लिए तो शैक्षणिक योग्यता के आपके पास जो है आपका जो है ग्रेजुएशन जो है कंप्लीट होना चाहिए और आपका बीएड जो है कंप्लीट होना चाहिए, क्योंकि आपका बीएड जो डीएलएड वाले स्टूडेंट है वो इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे और जो डीएलएड के हैं वो बीएड ज़रूर कर ले, क्योंकि बीएड को ही ज़्यादा प्राथमिकता प्रेफरेंस ज़्यादा दिया जाता है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिनके पास ये शैक्षणिक योग्यता है वो लोग इस वीडियो को ध्यान से देखें और ध्यान से सुने। आयु सीमा की बात करें तो आपका मिनिमम 21 वर्ष आपका जो है आयु होना चाहिए। चयन प्रक्रिया की बात करें तो सबसे पहले जो है आपका एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम आपका दो बार होगा, दो होगा एग्ज़ाम, लिखित परीक्षा होगा, एक इंटरव्यू होगा, तो उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा। वेतन के बात करें तो आपका बहुत अच्छा खासा वेतन देखने को मिलेगा। सिलेबस की बात करें तो आपका सिलेबस में आपको बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से बुक्स पुस्तक से जो आप पढ़ाई करेंगे, जिससे आप जो है navodaya vidyalaya में जो शिक्षाकर्मी के पदों पर जो भर्ती निकलेगा तो आप उस एग्ज़ाम को क्रैक क्लियर कर पाएंगे। तो आवेदन करने के प्रारंभिक लास्ट तिथि की बात करें तो इस संबंध में भी नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन आपको लोगों को मैं बताया हूँ कि 225 पर जो है शिक्षाकर्मी के navodaya vidyalaya में जो है खाली हैं। तो इस संबंध में जो है आपका आवेदन कभी भी आ सकता है, तो इसके लिए आप जो है तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आप लोग सोचते हैं कि किसी चीज़ का नोटिफिकेशन जब आएगा तभी हम तैयारी करेंगे, तो ऐसा नहीं होता, क्योंकि नोटिफिकेशन जब आता है तो आपका प्रेशर थोड़ा और बढ़ जाता है कि हम एग्ज़ाम को इतने दिन में कैसे कवर पा कवर कर पाएंगे। तो आप जो है स्टार्टिंग अभी से पढ़ाई करना स्टार्ट कर दीजिए और जो पुस्तक मैं आपको बताऊंगा अगर उन पुस्तक से आप पढ़ाई करते हैं, आप चाहे सी जी व्यापम के या फिर छत्तीसगढ़ में किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और कोई भी एग्ज़ाम को वैकेंसीज निकलता है उसके लिए आप जो है इन जो पुस्तक मैं आपको बताऊंगा उन पुस्तक से आप पढ़ाई करते हैं तो आप निश्चित ही एग्ज़ाम को क्रैक क्वालिफाई ज़रूर कर पाएंगे। आप और आपको जो है कौन सी बेस्ट स्ट्रैटेजी अपनाना है सभी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में जो है दिया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो पर पूरा लास्ट तक बने रहिए, आप लोगों को सभी जानकारी मैं आपको बताऊंगा कि आपको जो है कौन से पुस्तक से पढ़ाई करना है।
तो छत्तीसगढ़ में सीजी व्यापम में चाहे आप पटवारी की तैयारी कर रहे हो, राजस्व निरीक्षक आरआई की तैयारी कर रहे हो, लेखापाल की, हॉस्टल वार्डन, छात्रावास अधीक्षक के, मंडी निरीक्षक, सहायक ग्रेड थ्री एडीईओ, कितने भी एग्जाम जो छत्तीसगढ़ में सीजी व्यापम के द्वारा होता है, चाहे सीजीपीएससी, आप छत्तीसगढ़ में कोई भी एग्ज़ाम दिला रहे हैं, उन सभी एग्ज़ाम के लिए जो मैं पुस्तक बताऊंगा उन सभी पुस्तक को आप फॉलो करते हैं और उन पुस्तक को लेकर यदि आप पढ़ाई करते हैं तो आपको एग्ज़ाम को क्रैक क्वालिफाई करने में बहुत ही आसानी होगा। तो सबसे पहले जो पुस्तक है वो है हरिराम पटेल सर का कंपटीशन एकेडमी का छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन आता है, जिसमें आपका छत्तीसगढ़ का पूरा जानकारी दिया रहता है। और टूटेजा का आपको ऑब्जेक्टिव के लिए प्रतियोगिता सारांश ये बुक आपको लेना है, क्योंकि प्रतियोगिता सारांश में सभी चीज़ें ऑप्शनल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको दिया रहता है। अभी तक व्यापम में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए वो सभी क्वेश्चन आपका आता है। और दिल्ली आईएएस एकेडमी का आपका छत्तीसगढ़ी भाषा के लिए ले सकते हैं और हरिराम पटेल सर का ही छत्तीसगढ़ भाषा में व्याकरण, इसका भी आप जो है हरिराम पटेल सर के ही ले सकते हैं। और छत्तीसगढ़ इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र के लिए जो है फरवरी मार्च में बुक रिलीज़ होता है वो आप ले सकते हैं। और बात करते हैं करंट अफेयर्स, किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक क्वालिफाई करने के लिए आपका करंट अफेयर्स का जानकारी नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि इसी से आपका एग्ज़ाम जो है क्रैक होता है। इसके लिए आप जो है विकास परख का मासिक पत्रिका ले सकते हैं और करंट अफेयर्स के लिए जो आप अर्जुना का भी करंट अफेयर्स ले सकते हैं। और छत्तीसगढ़ विशेषांक आपको दोनों बुक से जो है पढ़ाई करना है। और बात करें सामान्य विज्ञान जनरल नॉलेज के लिए आपको टुटेजा का सामान्य ज्ञान लेना है, प्रतियोगिता सारांश और छत्तीसगढ़ के लिए आपको हरिराम पटेल सर का ले लेना है छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन। और बात करें समग्र छत्तीसगढ़ के लिए तो आपको हिंदी ग्रैंड एकेडमी ले लेना है। और Indian and world current affairs के लिए आपको जो है प्रतियोगिता दर्पण का मंथली मैगजीन लेना है, जिससे आपका इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स का किसने कौन से खिलाड़ी ने कौन से खिताब जीता, गोल्ड जीता, मेडल, सिल्वर, सभी चीज़ों के बारे में आपको जो है अच्छे से नॉलेज हो पाएगा। और बात करें कंप्यूटर के लिए तो कंप्यूटर के लिए आप जो है परीक्षा मंथन का आप ले सकते हैं, कंप्यूटर एक कंप्यूटर एक परिचय। और हिंदी के लिए दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक ले लेना है। और बात करें इंग्लिश के लिए, इंग्लिश के लिए essential English Rashmi Singh Disha publication के, जिसमें आपका English grammar, tense wise narration, conjunction, preposition, degree, article, determination सभी चीज़ें दिया रहता है। तो आप दिशा पब्लिकेशन की ये एसेंशियल इंग्लिश ले सकते हैं। और बात करें एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग के लिए, वस्तुनिष्ठ के लिए आप जो है डॉक्टर आर एस अग्रवाल का वस्तुनिष्ठ अंक गणित ले सकते हैं। और रीजनिंग के बात करें तो अरिहंत का मास्टर रीजनिंग, जिसमें verbal, non verbal and analytical दिया रहता है। जो भी स्टूडेंट जो मैथ्स में बहुत ज़्यादा वीक है वो इन बुक से जो है पढ़ाई कर सकते हैं, अरिहंत का मास्टर रीजनिंग। अब बात करें जनरल साइंस जीएस के लिए तो इसके लिए जो है आप सामान्य विज्ञान के लिए दृष्टि आईएएस का क्विक बुक ले सकते हैं। और कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, संविधान के लिए एम लक्ष्मीकांत की जो भारत की राज्य व्यवस्था है। और इंडियन हिस्ट्री के लिए प्रतियोगिता सारांश टूटेजर ट्यूटोरियल्स का ये C G P S C, C G Vyapam दोनों में ही बहुत अच्छे से काम आता है। तो इन बुक से आप जो है पढ़ाई कर सकते हैं।
और जनरल स्टडीज़ में जियोग्राफी भूगोल के लिए सामान्य अध्ययन विशेषांक भारत का भूगोल N C R T based book जो राइटर है इसके डॉक्टर एस के ओझा, इन बुक से आप जो है पढ़ाई कर सकते हैं। और इकोनॉमिक्स जनरल स्टडीज़ के लिए दृष्टि आई एस के क्विक बुक और भारतीय अर्थव्यवस्था, तो इन बुक से आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए तो आप निश्चित तौर पर ही जो navodaya vidyalaya में शिक्षाकर्मी की भर्ती हो उस एग्ज़ाम को आप अच्छे से क्रैक कर पाएंगे। तो इन बुक को आप ले लीजिए और इन बुक से आप जो है पढ़ाई कीजिए तो आप जो है एग्ज़ाम को अच्छे से क्लियर और क्वालिफाई कर पाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दो ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और आपका कोई भी डाउट्स हो तो आपने मुझे नीचे comment करके पूछ सकते हैं। आपके कोई भी डाउट्स हो, सभी डाउट जो है क्लियर हो जाएगा। तो आप मुझे comment कीजिए, क्वेश्चन पूछिए और इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर कर लीजिए। तो आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे comment कीजिए, मैं सभी का comment का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो जो बुक, जो पुस्तक मैंने आपको बताया है उन सभी पुस्तक से आप जो है तैयारी कीजिए। आप निश्चित ही छत्तीसगढ़ व्यापम चाहे सी जी पी एस सी हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, सभी एग्ज़ाम के लिए आपका काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। इन बुक से यदि आप जो है पढ़ाई करते हैं तो आप एग्ज़ाम को अच्छे से क्लियर क्वालिफाई जो आप कर पाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं जो भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं और उनको पता नहीं कि उनको कौन से बुक से जो है पढ़ाई करना है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा लास्ट तक देखने के लिए सो थैंक यू. तो वीडियो को जितना हो सके फैला दो, शेयर कर दो कि कोई भी स्टूडेंट जो पढ़ाई कर रहे हैं उन तक वीडियो को ज़रूर पहुंचाए, ताकि उनके मन में एक डाउट रहता है कि हम कौन से बुक से पढ़ाई करें, इतना ज़्यादा बुक होता है कि इन कौन कौन से बुक ले और कौन कौन से पुस्तक से पढ़ाई करें। तो आपका सभी डाउट जो है क्लियर हो गया होगा आई होप कि इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए और इसी तरह की छत्तीसगढ़ में सी जी व्यापम हो, सी जी पी एस सी हो, किसी भी जॉब वैकेंसीज़ की नॉलेज पाने के लिए चैनल के साथ बने रहिए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.